Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे Class9th Economics की बुक का chapter 4 Food Security in India का पार्ट 3। चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है और समझाने में टाइम लगता है, इसलिए वीडियो ज़्यादा आ रहे हैं। पार्ट 3 है, इससे पहले हम लोग काफ़ी कुछ कवर कर चुके हैं। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेशनिंग वाला part. Introduction of rationing in India dates back to 1940s against the backdrop of Bengal famine. तो इंट्रोडक्शन ऑफ रेशनिंग, जो रेशनिंग शब्द होता है राशन बांटना है ना, ये जो है वो 1940s के टाइम पर स्टार्ट हो गया था बंगाल फेमाइन के टाइम। बंगाल फेमाइन क्या था? बंगाल में बहुत ही भयंकर भुखमरी आई थी 1940s के टाइम पे, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रही थी और लाखों लोग इसमें मारे गए थे। लोगों के पास खाने को ही नहीं था, लोग भूखे मर गए थे। The rationing system was revived in the wake of acute food shortage during 1960s prior to the Green Revolution. तो जो राशनिंग वाला सिस्टम था, ये जब बहुत ज़्यादा फूड की शॉर्टेज हो गई थी, फूड की कमी हो गई थी 1960s के टाइम पे, फिर से ये राशनिंग वाले सिस्टम को स्टार्ट किया गया था। In the wake of high incidence of poverty levels as reported by NSSO in the mid nineties seventies. तो 1970s के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा गरीबी, मतलब जो रिपोर्ट आई थी NSSO की, नेशनल सैम्पल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन की, कि भाई गरीबी इतनी है, तो उसको गरीबी उन्मूलन के लिए, गरीबी हटाने के लिए ये राशनिंग वाला सिस्टम स्टार्ट किया गया था। 3 important food intervention programme were, जो इसमें इंपॉर्टेंट फूड इंटरवेंशन के प्रोग्राम चलाए गए थे वो था PDS, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, पिछले वीडियो में हमने देखा, फॉर फूड ग्रेन्स, मतलब खाना जो है सस्ते दरों पर जो राशन की दुकानें हैं उन पे दिया जाता है। In existence earlier but strengthened thereafter, मतलब पहले से ही था ये, बट उसको और अच्छे से इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया गया था 1970 के बाद। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, ये एक और स्कीम चलाई गई थी उस समय पर। कौन सी? इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम चलाई गई, जो कि 1975 में इंट्रोड्यूस की गई थी एक्सपेरिमेंटल वे के तौर पर। फिर उसके बाद आया था फूड फॉर वर्क, मतलब आप लोग काम कर रहे हो और आपको फूड मिलेगा। ये 1977 के टाइम पर स्टार्ट की गई थी। ओवर द ईयर्स कुछ और नए प्रोग्राम जो हैं लाए गए और कुछ और स्कीम इंट्रोड्यूस की गई, रीस्ट्रक्चर की गई, एक्सपीरियंस के साथ साथ जो मतलब जो अच्छी चल रही थी उसके तरीके की फिर और स्कीम लेकर के आई गई। At present there are several poverty alleviation programme. Poverty alleviation programme का मतलब होता है गरीबी हटाने के लिए काफ़ी सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं। ज़्यादातर गरीब इलाक, मतलब ज़्यादातर जो है गाँव के इलाकों में ये प्रोग्राम्स चले जाए चलाए जाते हैं। Which have an explicit food component also, इसका मतलब खाना जो है वो सबसे ज़्यादा मतलब बांटा जाता है। While some of the program such as public distribution system, mid day meal scheme etcetera are exclusively food security programs, most of the poverty alleviation program also enhance food security. तो ज़्यादातर Food Security के लिए ही ये जो है प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं, मतलब कम से कम इंसान को दो वक्त की रोटी तो मिल ही जाए, इसलिए ये प्रोग्राम्स चलाए जाते हैं। Programs greatly contribute to food security by the increasing income of the poor, मतलब जो गरीब लोग हैं उनकी किसी तरीके से इनकम बढ़ जाए और उनको कम से कम वो अपना खाना तो खुद से जुटा ही सकें और उन्हें सस्ते दरों पर खाना इसमें इन स्कीम्स के थ्रू प्रोवाइड किया जाता है। तो इसमें कि जो एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स वगैरह हैं या मिड डे मील स्कीम है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम जो है वो आप लोग किस तरीके से चल रही हैं इसके बारे में पता करिए। नेशनल Food Security एक्ट आया था 2013 में। This act provides for food and nutritional security life at affordable price and enhances people and enable people to live a life with dignity. तो मतलब एक डिग्निटी की लाइफ लोग जी सकें, इसका प्रोविज़न लेकर के आया गया था नेशनल Food Security एक्ट 2013 में। इस एक्ट में 75% जो थी रूरल पॉपुलेशन और 50% अर्बन पॉपुलेशन को कैटेगराइज किया गया था कि भाई मतलब 50% गांव में रहने वाले लोग, 50% शहरों में अर्बन एरियाज़ में रहने वाले लोग और 75% लोग जो कि रूरल एरियाज़ में रहते हैं वो इस Food Security एक्ट के अंडर आते थे और सस्ते दरों पर राशन की दुकानों से खाना लेकर के आ सकते थे। Current status of public distribution system, तो पीडीएस जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लिया है Food Security को इंश्योर करने के लिए। Food Security क्या होती है कि भाई हर इंसान को अपना भरपेट खाना मिल सके। In the beginning the coverage of PDS was universal. Starting में तो कहा था कि भाई हर एक जो भी इस देश का नागरिक है सबको मिलेगा, नो कोई भी भेदभाव नहीं होगा पुअर में और नॉन पुअर में। But over the years policy जो थी कि भाई नॉन पुअर जो अमीर लोग हैं जिन्हें ज़रूरत ही नहीं है सस्ते दरों पर राशन देने की, तो उनके लिए क्यों करें, बल्कि वो सारा जो आप अमीर लोगों को दे रहे हो इतने सस्ते में राशन, उसके बजाय आप गरीब लोगों को ही दे दो। तो इसलिए पीडीएस सिस्टम में काफ़ी बदलाव भी आए हैं साल दर साल। काफ़ी सारे रिविजन्स हुए हैं इसमें। 1992 में रिवैम्प्ड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आया, was introduced in 1700 blocks in the country. तो मतलब बदलाव लेकर के आया, रिवैम्प्ड पीडीएस सिस्टम लेकर के आया 1992 के बाद। Target was to provide the benefits of PDS to remote and backward areas. तो भाई दूर के दूर दराज के इलाकों में भी पीडीएस का जो प्रोग्राम है उसको चालू किया गया। जून 1997 में जो रिवैम्प्ड, रिवैम्प का मतलब होता है दोबारा से कुछ बदलाव करके लाया गया। Targeted public distribution system was introduced to adopt the principle of targeting the poor in all areas. तो 1997 में जो प्रोग्राम लेकर के आए उन्होंने उसके अकॉर्डिंग रूरल मतलब जितने भी गरीब इलाके हैं जहाँ पर पुअर लोग रहते हैं हर एक एरिया को कवर किया जाएगा। It was the first time that the differential price policy was adopted. तो 1997 के टाइम पर वही अलग अलग प्राइस पॉलिसी होगी, मतलब राशन कार्ड को तीन टाइप के अलग अलग राशन कार्ड्स बनाए गए 2000 के टाइम पर से। अंत्योदय अन्न योजना लाई गई, अन्नपूर्णा स्कीम लाई गई, काफ़ी सारी, जैसे कि ये स्कीम्स भी इंपॉर्टेंट, जैसे कि अन्नपूर्णा अन्न योजना, ठीक है, और अंत्योदय अन्न योजना। इसमें स्पेशल टारगेट्स ग्रुप बनाए गए कि भाई ये टारगेट ग्रुप है और इनको इतने इतने दरों पर खाना मिलेगा। पीडीएस में 1992 तक ये बिल्कुल यूनिवर्सल था और वीट जो था वो 2.34 एक किलो का मिलता था और राइस 2.89 का मिलता था। फिर उसके बाद इसको रिवैम्प किया गया बैकवर्ड ब्लॉक्स के लिए, तो 20 किलो जो फूड ग्रेन था वो पूरा का पूरा दिया जाने लगा। फिर टारगेटेड पीडीएस में जो नॉन पुअर और पुअर थे इसको बीपीएल और एपीएल में कन्वर्ट कर दिया। बीपीएल मतलब जैसे कि एक लाइन बना दी, इस इतना जैसे इतना लोग जो कमाते हैं वो बिलो लाइन जो पॉवर्टी लाइन है गरीबी रेखा से ऊपर है और एक इनकम हर मतलब बदलती रहती है वो इनकम, उस इनकम से कम जो कमाते हैं वो गरीबी रेखा से नीचे हैं। तो इस तरीके से जो गरीबी रेखा से नीचे हैं उसको पीडीएस का भाई ज़्यादा लाभ मिलना चाहिए। तो इस तरीके की स्कीम्स बनाई जाने लगी। अंत्योदय अन्न योजना जो कि 2002 में आई, जिसको अंत्योदय मतलब पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, गरीबों में भी सबसे गरीब, उनको मतलब एक महीने में 35 किलो जो है अनाज दिया जाएगा और वीट जो है दो रुपये किलो पे और राइस जो है तीन रुपये किलो पे। और एपीएस जो इंक्रीडियंट सीनियर सिटीजन्स के लिए कि भाई 10 किलो जो है फूड ग्रेन दिया जाएगा free of cost. Senior citizen जो 60 साल से ऊपर की आयु के लोग होते हैं उनको फ्री ऑफ कॉस्ट ये अनाज दिया जाएगा। प्रायोरिटी हाउस होल्ड तो मतलब भाई ये कुछ हाउस होल्ड है जिनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, पाँच किलो एक पर्सन के लिए, मतलब पाँच किलो अनाज एक इंसान के लिए हर महीने, तो एक इंसान के हिसाब से फिर राशन दिया जाने लगा। Poorest poorest of the poor के लिए अलग अलग स्कीम्स लाई जाने लगी। इंडिजन इंडिजेंट सीनियर सिटीज़न है ना, जो मतलब साठ साल से ऊपर की आयु के लोग हैं और मतलब उनकी इनकम लेवल नहीं है तो उनको फ्री में भी राशन दिया जाने लगा। The functioning of these two schemes was linked with the existing network of PDS. तो कौन सी दो स्कीम, एक तो स्कीम अंत्योदय अन्न योजना, ठीक है, और अन्नपूर्णा स्कीम। अन्नपूर्णा स्कीम किसके लिए आई थी? सीनियर सिटीजन के लिए आई थी अन्नपूर्णा स्कीम, और जो काफ़ी गरीब poorest of the pure poor Antyodaya Anna Yojana आई थी। फिर कुछ स्कीम्स जो थी इंपॉर्टेंट फीचर पीडीएस के जो कि 4.3 टेबल में समराइज़ किए गए हैं, ये मैंने आप लोगों को बता दिया है, है ना। अब आगे आता है PDS has proved to be the most efficient instrument of the government policy over the years in stabilizing prices and making food available to consumers at affordable prices. तो गवर्नमेंट की ये जो पीडीएस वाली पॉलिसी है ना, ये काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट साबित हुई है कि भाई प्राइस जो है, जो रेट है वो भी ठीक ठाक स्टेबलाइज रहे हैं और जो लोग हैं उनको अफोर्डेबल कम दामों में भी खाना उपलब्ध अब होने लगा है। It has been instrumental in averting widespread hunger and famine by supplying food grain food from surplus region of the country to deficit one. मतलब फेमाइन, भूखमरी भी हमारे देश में इससे नहीं, इसकी वजह से नहीं फैली है, क्योंकि जहाँ पर अनाज ज़्यादा होता है वहाँ से वहाँ लोगों की ज़रूरत पूरी हो जाती है। फिर जहाँ जिन इलाकों में अनाज कम होता है वहाँ पर ये अनाज भेज दिया जाता है ताकि हमारे देश में लोग भूखे ना मरे। In addition prices have been under revision in favour of poor household in general. तो प्राइजेस घटते बढ़ते रहते हैं और गरीब लोगों के फ़ायदे के हिसाब से ही इन प्राइजेस को घटाया बढ़ाया जाता है। The system including minimum support price and procurement has contributed to an increase in the food grain production and provided income security to farmers in certain region. तो क्या हुआ है, क्योंकि अब सरकार जो है अनाज ज़्यादा प्रोक्योर करती है तो इसकी वजह से खेती भी हमारे देश में काफ़ी बढ़ी है और खेती बढ़ने की वजह से क्या हुआ है, इंसानों को भी फ़ायदा हुआ है। तो पीडीएस जो है उसमें काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी हुआ है। इससे थोड़ी देर पहले हमने सारे फ़ायदे देखे पीडीएस के कि गरीब लोगों को कितना फ़ायदा हुआ है, बट इसका कुछ क्रिटिसिज्म भी है, इसकी बुराइयाँ भी काफ़ी होती हैं।
और उसके बारे में देखते हैं कि instances of hunger are prevalent despite overflowing granaries. तो मतलब जो एफसीआई है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के जो गोडाउन्स हैं उसमें तो अनाज भरा पड़ा है और हम आज भी देख लेते हैं कि कई बार भूखमरी हो रही है, मतलब भूखे मर रहे हैं लोग। एफसीआई गोडाउन जो है वो है ना उसमें सड़ रहे हैं, चूहे खा रहे हैं उनको। Different food grains in central pool and its stocking norms, मतलब जितना स्टॉकिंग नॉर्म्स है कि भाई इतना रखा जाना चाहिए उससे ज़्यादा भरा पड़ा है और एक जगह लोग भूखे मर रहे हैं और एक जगह उस अनाज को चूहे खा रहे हैं। तो अंत्योदय अन्न योजना है ना, तो ये वाली चीज़ जो है ये काफ़ी ख़राब है, इसका निगेटिव पार्ट है। तो अब हम एक स्कीम के बारे में देख लेते हैं, अंत्योदय अन्न योजना। ये लॉन्च हुई थी दिसंबर 2000 में। इस स्कीम के अंदर एक करोड़ जो पुअर हाउस होल्ड्स हैं, बीपीएल फैमिलीज, उनको कवर किया जाएगा पीडीएस सिस्टम के अंदर। Poor families were identified by the respective state. State और रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट जो हैं वो बताएंगे कि भाई कौन से जो परिवार है वो बीपीएल है सर्वे के अकॉर्डिंग। 25 KG of food grains were made available to each eligible family at बहुत ज़्यादा सब्सिडाइज, मतलब दो रुपये किलो का एक किलो चावल, एक किलो जो है आटा दो रुपये का और एक किलो चावल तीन रुपये का इन लोगों को दिया जाएगा अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत। This quantity has been enhanced from पच्चीस से पैंतीस के जी जो है वो एक परिवार को दी जाएगी एक महीने में अप्रैल 2002 से। This scheme has been further expanded twice by additional 50 lakh BPL families in June 2003। तो फिर मतलब पहले एक करोड़ फैमिली थी, फिर डेढ़ करोड़ फैमिलीज को अंत्योदय अन्न योजना के अंदर ले आया गया और बहुत ही सस्ते दरों पर इनको अनाज प्रोवाइड करा जाने लगा। सेंट्रल फूड ग्रेन्स, वीट और राइस का स्टॉक देखिए एक्चुअल स्टॉक इतना है और बफर नॉर्म्स इतने हैं, मतलब इतना थर्टी तीन सौ सात कुंटल जो है लेना था और ले लिया, मतलब इसका देखो ऑलमोस्ट दुगने के बराबर मान लो ले रखा है ग्रेनरीज में। एफसीआई की मतलब ग्रेनरीज भरी पड़ी हैं, ओवर फ्लडेड है। अगर 2014 की बात करें तो stock of wheat and rice with FCI was 65.3 million tons which was more than the minimum buffer norms. मतलब बफर नॉर्म्स, बफर का मतलब क्या होता है कि भाई इकट्ठा करके रख दिया सामान, वो हो गया बफर, कि भाई बफर स्टॉक है कि इतना, जैसे सपोज करो कि 100 किलो आप लोगों को रखना था बट वहाँ पे ग्रेनरीज में एफसीआई के पास आ गया है 150 किलो, है ना, तो बफर था 100 का बट आ गया 150, तो हमेशा एफसीआई के पास ज़्यादा ही रहता है। However these remain consistently higher than the buffer norm, जितने भी बफर नॉर्म रहते बना के रखती है सरकार उससे ज़्यादा ही ग्रेन आ जाता है। The situation improve with the distribution of food grains under different scheme launch by the government. But food grains जो है ये थोड़ी कंडीशन सही हुई है अलग अलग स्कीम्स के अकॉर्डिंग गवर्नमेंट फूड ग्रेन, क्योंकि गवर्नमेंट ने सही तरीके से बांटना शुरू किया है। There is a general consensus that high level of buffer stock of food grain is very undesirable and can be wasteful. अगर मतलब फालतू में पड़ा रहेगा, उसका यूज़ ही नहीं है उस ग्रेन का, इससे तो मार्केट में बेच दो। एफसीआई जो है अगर उसको अपने गोडाउन्स में ही जमा करके रखेगी तो वो तो सड़ेगा ही ना, ना लोगों तक पहुँचेगा, किसी के काम नहीं आएगा।
Storage of massive food stocks have been responsible for high carrying cost. अब इतना ज़्यादा मतलब आप स्टॉक करके रखोगे तो उसका पैसा भी उसमें ज़्यादा ही तो लगना है फिर, और वेस्टेज भी होती है और ग्रेन की क्वालिटी भी ख़राब हो जाती है। Freezing of MSP for a few year should be considered seriously. तो मतलब एमएसपी जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है गवर्नमेंट हर साल बढ़ा देती है, तो फूड ग्रेन लोग और भी ज़्यादा मतलब उगाते हैं, जितना ज़्यादा उगाएंगे फिर कहते हैं सरकार से कि इसको आप खरीदो, फिर सरकार उसको खरीद लेती है और वो गोडाउन्स में सड़ता है। तो कुछ ये भी सजेशन दिया जाता है कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है एमएसपी है, इसको सरकार कुछ समय के लिए फ्रीज कर दे, ना बढ़ाए, तो उससे क्या होगा कि जो लोग ओपन मार्केट में बेचेंगे बजाय कि सरकार को। Increased food grains procurement at enhanced MSP is the result of the pressure exerted by leading food grain producing state Punjab, Haryana, Andhra Pradesh. यहाँ के जो किसान हैं और ज़्यादा फसल उगाते हैं और सरकार से कहते हैं कि भाई आप फसल खरीदो, क्योंकि सरकार ने एमएसपी डिक्लेयर कर रखा है कि भाई इतने पे कम से कम हम तो खरीदेंगे, तो ये किसान फिर सरकार को ही बेचते हैं। Moreover as the procurement is concentrated in few prosperous regions, Punjab, Haryana, Western Uttar Pradesh, Andhra Pradesh और वेस्ट बंगाल वाले रीजन में, तो मेनली दो ही क्रॉप्स का प्रोक्योरमेंट हो पाता है, वीट और राइस। मतलब प्रोक्योरमेंट हो रहा है, बट कितनी प्रोक्योरमेंट का मतलब होता है इकट्ठा करना और इकट्ठा करके लेकर के गोडाउन्स में रख देना। तो ये जो सामान लिया जा रहा है ये लेकर के कौन कौन सी स्टेट्स, ये पंजाब, हरियाणा या फिर उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश मेनली, और फिर थोड़ा बहुत वेस्ट बंगाल, बट सिर्फ दो ही फसलें वीट और राइस, इसी को लोग उगाते हैं और इसी पे ही क्योंकि सरकार एमएसपी बहुत ज़्यादा अच्छा देती है तो यहाँ से बहुत ज़्यादा यही वीट और राइस उगाए जाते हैं। बाकी सारी जो दूसरी फसलें उन पर अब ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जा रहा है, जैसे कि कोर्स ग्रेन जो कि गरीब लोगों के स्टेपल फूड था, कोर्स ग्रेन जैसे कि रागी, ज्वार, बाजरा थोड़ा सस्ता मिल जाता था तो गरीब लोगों को आसानी हो जाती थी इसको खाने की। अब ये वाले फसलें तो उगाई ही नहीं जा रही हैं क्योंकि इन पे इतना पैसा नहीं मिलता है, सिर्फ राइस और वीट अब उगाए जा रहे हैं। अब राइस उगाने में पानी भी तो बहुत ज़्यादा लगता है, अब पानी की बहुत ज़्यादा क्योंकि पानी इस्तेमाल कर रहे हैं किसान, इसकी वजह से एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है और ग्राउंड वाटर लेवल भी बहुत ज़्यादा गिरने लगा है। एग्रीकल्चर का एरिया बहुत ज़्यादा बढ़ाए जा रहे हैं जो कि अनसस्टेनेबल है, इतना सस्टेन ही नहीं कर सकते हैं हम, इतना ज़्यादा एग्रीकल्चरल एरिया बढ़े जा रहा है और इसकी वजह से दिक्कतें भी आ रही हैं। इसलिए सरकार को सिर्फ राइस और वीट पे ना ध्यान दे के दूसरी फसलों पे भी ध्यान देने की ज़रूरत है। Rising minimum support price have raised the maintenance cost of procuring food grains by government. Rising transportation and storage cost of the FCI are the contributing factor in the increase. तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस बढ़ रहा है तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, और ज़्यादा मतलब लोग सिर्फ यही दोनों फसल उगा रहे हैं, वीट और राइस, और बाकी सारी फसलों पर ध्यान नहीं दे रहे और फिर सरकार को खरीदना पड़ रहा है, तो ओवरऑल कॉस्ट भी इसकी वजह से बढ़ रही है। अब ये जो लास्ट वाला पार्ट है ना, एनएसएसओ की रिपोर्ट और रोल ऑफ कोऑपरेटिव्स, ये वाली चीज़ ना हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हमारा चैप्टर भी कवर हो जाएगा। अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए फ्रेंड्स के साथ। Thank you.